बैटरी इंवेटर लेने से पहले हमारे मन में कई सारे प्रस्ण अवश्य घूमते होंगे जैसे हमें सोलर इंवेटर लेना चाहिए या नोन सोलर इंवेटर लेना चाहिए 12 वोल्ट में 24 वोल्ट में या 48 वोल्ट में MPPT या PWM और कौन सी कमपनी का inverter हमारे लिए अच्छा रहेगा दोस्तो मैं आपका दोस्त अर्विंद और आप देख रहे हैं अपना YouTube चैनल Microwave नागल आज इस वीडियो के माध्यम से इन सभी प्रशनों का समाधान करने की कोशिस करेंगे दोस्तो वीडियो को लाइक शेयर करके कोमेंट जरूर कर देना और यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना वैसे तो अलग अलग उपभोगताओं की रिक्वाइर्मेंट अलग अलग होती है परन्तु कुछ ट्रिक्स आपको बताने वाला हूँ जिससे आप अपने लिए एक बहतर इन्वेटर बैंटरी का चुनाओ कर सकते हैं वीडियो को बिना इसकिप के अंत तक जरूर देखना दोस्तो एक बैटरी इन्वेटर परचेज करने से पहले आपको यह निरने लेना होगा कि आपको सोलर इन्वेटर लेना है या नोन सोलर इन्वेटर लेना है इसके लिए आपको देखना पड़ेगा कि यदि आपके यहां बिजली प्रोपर है और आपको बिजली बिल का कोई टैंसन नहीं है तब आप नोन सोलर इन्वेटर के साथ जा सकते हैं और नोन सोलर इन्वेटर में कुछ अच्छी कमपनिया लिूमिनस, लिवगाड और लिवफास्ट के इन्वेटर आप ले सकते हैं कितने VA का invator लेना चाहते हैं आप अपना load चेक करें और अपने load से 2 जुने VA का आप invator ले कर आएं Suppose करें आपका load 300W है तो आप 600 VA तक का invator ले सकते हैं इससे कम नह लें यदि आपका load 500W का है तो आप 1000 VA का ही invator ले कर आएं और यदि आपका लोड पांच सो वाट से अधिक है यानि आपको फ्रीज और वासिंग मसीन आदी लोड भी इन्वेटर पर चलाने हैं तब आपको दो बैंटरी यानि 24 वोल्ट का इन्वेटर लेना पड़ेगा और इसके लिए भी वही फार्मूला कि यदि आपका लोड एक हजार वाट है तब आप दो हजार वी इन्वेटर ले सकते हैं और दोस्तो यदि आपका लोड बारा तेरा सो वाट से उपर है तब आप 48 वोल्ट का इन्वेटर ही परचेज करने की कोशिश करें यदि आपके अकसेत्र में ग्रिड सप्लाई कट ओफ लंबे समय है यानि एक समय में लगातार चार गहंटे से अधिक समय तक पावर सप्लाई ओफ रहती है तब आपको 150 AH से जादा एंपियर की बैंटरी लेनी चाहिए और यदि एक लगातार कट 2 गहंटे से 4 गहंटे रहत और यदि कट आदे आदे गहंटे या एक एक गहंटे के रहते हैं तब आपको 150 AH से कम AH की बैंटरी भी सफिशेंट रह सकती है अब बात करते हैं सोलर इन्वेटर की आप अपने बिजली के बिल से परेशान हैं बिजली का बिल कम करना चाहते हैं या विद्दुत सप्लाई क अधिक समय के लिए कट से परेशान है और या आप बिजली का कनेक्शन ही नहीं लेना चाहते हैं इसलिए सोलर लगाना चाहते हैं तब आपको नोन सोलर इन्वेटर छोड़कर सोलर इन्वेटर ही परचेज करना चाहिए अब बात आती है कि सोलर इन्वेटर कितनी का लेना चाहिए इसके लिए वही फार्मुला के अपने लोड को वाट में कैलकुलेट करें और उसे दो गुना विये का आप इन्वेटर परचेज करने की कोशिस करें कौन सी कंपनी का लेना चाहिए दोस्तों यदि आप सोलर इन्वेटर खरीद रहे हैं तो इस समय सोलर में ठीक ठाक कंपनिया चल रही हैं आप लिवार का ले सकते हैं इसमार्टन का ले सकते हैं यूटियल और एप्रो का सोलर इन्वेटर आप ले सकते हैं सोलर में आप पी डबलु एम टेकनोलोजी में ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं और यदि बजट की कोई परिशानी नहीं है तो आप MPPT Solar Inventor ले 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 तो ज़्यादा बेतर रहेगा। और यदि आप अपने बिजली के बिल को कम से कम करना चाहते हैं, तो किसी भी कमपनी के MPPT Solar Inventor में Grid Enable और Grid Disable का फंक्शन अवश्य देख ले, Inventor के अंदर होना चाहिए, बाकी Hybrid Technology, Smart और PCU Technology यह कोई खास माइने कस्टमर के लिए नहीं रखते, इनसे कस्टमर को कोई खास फाइदा या लेना देना नहीं होता, इस समय की Solar Inventor में जो टेकनोलोजी चल रही है, सभी कमपनियों की अमूमन वही मिली जूली टेकनोलोजी है, और 2022 में यही टेकनोलोजी रहने वाली है, अभी कोई चेंजिंग, किसी कमपनी के द्वारा टेकनोलोजी में नहीं किया जा रहा है, वही R&D है, कोई charging कटोप का एक आद वोल्ट घटा बढ़ा लेता है, कोई low cut का एक आद वोल्ट घटा बढ़ा लेता है, और इन्वेटर का नाम अलग रख लेता है, इससे कस्टमर को कोई benefit नहीं होता, और नाही कस्टमर अपने इन्वेटर में प्रति दिन इन सैटिंग को चेंज कर पाता है, केवल और केवल यदि आप अपने बिजली के बिल को बचाना चाहते हैं, तो grid से charging को disable कर दीजिए, इसके अलावा बाकी function बहुत useful नहीं होते और नहीं उनका कोई परियोग करता है, 2023 में कुछ कमपनिया नई technology के साथ आ रही हैं, बहुत सी technology जो हमारे लिए useful होती है, होनी चाहिए, जैसे इन्वेटर में एक battery management system होना चाहिए, अक्सर देखा जाता है, बैंटरी की gravity कम हो जाती है और इन्वेटर काम करना बंद कर देता है, और solar panel होते हुए भी, grid होते हुए भी, इन्वेटर बैंटरी की gravity नहीं बना पाता और user परेशान रहता है, अधिकतर देखा गया है कि उस समय यूजर माल लेता है कि बैंटरी खराब हो चुकी है, अब हमें बैंटरी replace करनी चाहिए, और यूजर अपनी बैंटरी को change कर लेता है, जबकि बैंटरी खराब नहीं होती, तो इन्वेटर में ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए, कि यदि बैंटरी की gravity down हो रही है, तो इन्वेटर को अतिरिक्त boost charging करके gravity maintain रखनी चाहिए, डिस्पले, इंडिगेटर या विशिल के माध्यम से, इन्वेटर जानकारी दे कि बैंटरी में water level कितना है, जिससे यूजर समय से अपनी बैंटरी में water के level को सही रख सके, कई बार बैंटरी खराब हो जाती है और यूजर को पता ही नहीं चलता, क्योंकि हमारे इन्वेटर में वह है टेकनोलोजी है ही नहीं, बैंटरी खराब होने से, यूजर के बिजली बिल में बढ़ोतरी होने लगती है, अक्सर देखा गया है कि जो यूजर दो बैंटरी या चार बैंटरी के set यूज करते हैं, और उन में से यदि एक बैंटरी खराब हो जाती है, तो यूजर को पता ही नहीं चलता कि कौन सी बैंटरी खराब है और कौन सी बैंटरी ठीक है और हमारा पुरा ही सिस्टम वर्क करना बंद कर देता है तो इन्वेटर के अंदर वेवस्था होनी चाहिए कि वह हमें इंडिकेशन के दुआरा बताए कि कौन सी बैटरी खराब है जिससे यूजर एक बैटरी रिपलेस करे उसको दोनों या चारों बैटरी रिपलेस ना करनी पड़े इन्वेटर के अंदर battery management का system होना चाहिए battery equalizer का system होना चाहिए जहांपर 2 या 2 से अधिक battery लगाय जाती है तो कभी कभी क्या होता है कि यदि उन में से एक battery के volt कम है या discharge है तो हमारा पूरा system ही वर्क नहीं करता तो उस समय इन्वेटर को चाहिए कि जो battery कम charge है उसको दूसरी battery के level में ले कर आए और 90% cases में यह देखा गया है कि जहां पर 2 battery लगी हुई है उन में से 1 battery कम charge रहती है और 1 battery अधिक charge रहती है क्योंकि हमारे inverter के अंदर battery equalizer का function ही नहीं है कि 2 battery, 4 battery, 8 या 10 battery जितनी भी series में लगी हुई है यदि उन में से कोई battery कम charge हो रही है तो inverter में एक function होना चाहिए कि वह सभी battery को एक level में रखे जिसको battery equalizer या battery balancer या battery protection function कहा जाता है जिसके होने से हमारी battery bank का backup बढ़ेगा solar panel की efficiency भी बढ़ेगी और हमारे बिजली के बिल में कमी आएगी और battery की life भी जादा होगी और user को एक बार में ही अपना पुरा battery bank बढ़ने की आवस्चता नहीं पड़ेगी पुरे battery bank में जोन सी battery खराब हो केवल उसी को replace करके user का का काम चल सकता है और दोस्तो यदि आप MPPT solar inverter making की वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे दूसरे चैनल अर्विंद के टैक पर एक बहुत अच्छी वीडियो स्रीज चल रही है कुछ वीडियो डाली जा चुकी है और कुछ डाली जा रही है चैनल का link description में दे रहा हूँ आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं और दोस्तों वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करना, comment करना और यदि चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो please चैनल को subscribe करके bell icon का button दबा लेना वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों